और उनको एक चेतावनी है कि दिल्ली के लोगों ये बात समझ लो कि अगर तुम भाजपा के अलावा किसी और पार्टी को वोट दोगे तो हम उस सरकार को नपुंसक बना देंगे, उसकी सारी शक्तियां ले लेंगे, उस सरकार को ध्वस्त कर देंगे। ये Bjp द्वारा दिल्ली के लोगों को धमकी दी जा रही है एक प्रकार से। और आ, केवल दिल्ली के लोगों की ही चेतावनी नहीं है, ये बिल देश के जो माननीय सुप्रीम कोर्ट है, उच्चतम न्यायालय है, उसकी तौहीन है। सुप्रीम कोर्ट का संवैधानिक पीठ का सर्वसम्मति के फैसले को मात्र आठ दिन में एक ऑर्डिनेंस के माध्यम से पलट देने की जो जो पाप एक केंद्र में बैठी मोदी सरकार ने किया है, वो शायद ही आज तक कभी भारत के इतिहास में देखा गया हो। और और अंत में मैं आपको बता दूं, आपको ये समझना पड़ेगा कि ये सारी चीजें हुई क्यों, क्यों दिल्ली के अध्यादेश को लाकर दिल्ली सरकार की शक्तियां छीनी जा रही हैं, दिल्ली सरकार को निरस्त और ध्वस्त किया जा रहा है।
लेकिन इस
वो इसलिए किया जा रहा है कि पिछले 25 सालों से दिल्ली में भारतीय जनता पार्टी सरकार नहीं बना पाई है। 25 सालों से दिल्ली में छह बार चुनाव हुए, विधानसभा चुनाव, मुख्यमंत्री चुनने का चुनाव, छह के छह चुनाव Bjp बुरी तरीके से हारी। और खास करके 2013 के बाद जितने चुनाव हुए, जो अरविंद केजरीवाल के सामने Bjp ने चुनाव लड़े, उन सारे चुनावों में दिल्ली के लोगों ने अरविंद केजरीवाल जी को गले लगाकर मुख्यमंत्री बनाया, उनका माथा चूमकर कहा कि हमें अरविंद केजरीवाल जी मुख्यमंत्री और आम आदमी पार्टी की सरकार चाहिए। वो देखकर भारतीय जनता पार्टी ये समझ गई है कि उनकी राजनीतिक जमीन अब दिल्ली में हिल चुकी है। Bjp की दिल्ली की इकाई के तमाम नेता राजनीतिक तौर पे बेरोजगार हो चुके हैं। तो अब अपनी खत्म हो चुकी दिल्ली Bjp को, आ, को का संज्ञान लेते हुए शायद हाईकमांड ने ये फैसला लिया Bjp के कि सरकार ही खत्म कर दो ताकि झंझट ही ना हो, और उसी कदम उसी उसी सिलसिले में ये कदम लिया गया।
जी लेकिन आप लोग ये सब आरोप पहले से सवाल सवाल उठाते रहे हैं, आपकी तैयारी क्या है? लोकसभा में तो आपके एकमात्र सांसद हैं, वहाँ भी इंडिया अपोजिशन पार्टी विरोध करेंगे, लेकिन Rajya Sabha में क्योंकि आप लोग कहते रहे कि इसे रोक सकते हैं, वहाँ पे संख्या बल क्योंकि अभी भी ये कांग्रेस के समर्थन के बावजूद आपके पास नहीं है, तो Y S R C P, B J D जैसी पार्टियां क्या उनसे संपर्क कर रहे हैं, उनको साथ आने की कोशिश?
देखिए, संख्या बल का फैसला तो सदन के भीतर होता है जब मतदान होता है, आ, उससे पहले संख्या बल की बातें करना बेमानी होगा।
लेकिन तैयारी आप लोग की है उसके
लेकिन मुझे ये लगता है कि ये एक इतना असंवैधानिक कानून है कि ऐसे बहुत लोग जो संविधान से प्यार करते हैं, देश के लोकतंत्र को कायम रखना चाहते हैं, वो सब लोग आम आदमी पार्टी को वोट देंगे और आम आदमी पार्टी को नहीं बल्कि इस अध्यादेश के खिलाफ जाके इसे हराने के लिए वोट देंगे। संख्या बल का फैसला मैं फिर आपको बता दूं, सदन के भीतर जब मतदान होता है उस समय होता है। आज संख्या बल की और आंकड़ों की बात करना बेमानी होगा।
बाकी पार्टियों से आपकी बात हुई कि व्हिप जारी करें, सभी सांसद उनके रहे मौजूद ऐसी
देखिए, सारी पार्टियां अपने हिसाब से फैसला लेंगी और जो उन्हें उचित लगेगा करेगी। हमें ऐसा लगता है कि इस बिल को हराने के लिए तमाम पार्टियां साथ आएंगी। यहां तक कि मैं तो कहूंगा कि Bjp के भी कुछ ऐसे सांसद जरूर होंगे जिन्हें संविधान और लोकतंत्र से उतनी ही मोहब्बत है जितनी हम सबको है, और वो भी देश के संविधान और लोकतंत्र को बचाने के लिए आम आदमी पार्टी का साथ देंगे और इस काले अध्यादेश को हराएंगे।
ऐसे सांसदों से।